ग्रेटर Jammu के रहने वाले एक व्यक्ति जो कि पीडीडी के अंदर एक फीडर मैनेजर का काम करते थे, उनकी कोविड के चलते जो है मृत्यु हो गई है। ये बड़ा ही एक दुखद समाचार है और इस समाचार के साथ मैं इस पूरे परिवार के साथ जो है अपना पूरा शोक व्यक्त करता हूँ। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जहाँ पर कोविड को लेकर सरकार जो है बड़े-बड़े दावे कर रही है, वहीं पर बिजली विभाग को इस चीज़ से बिल्कुल महरूम रखा हुआ है। कोविड के चलते चाहे रेड जोन हो, चाहे कोई कोविड के पेशेंट का ही मकान हो, या फिर कोई ऐसा इलाका जो पूरी तरह से सील किया गया हो, वहाँ पर भी बिजली के अंदर कमी ना आए। हमारे बिजली विभाग के लोग वहाँ काम करते हैं, चाहे एक लाइनमैन हो, चाहे एक फीडर ऑपरेटर हो, या फिर एक उसी लेवल का जेई हो या एई हो या कोई भी पोस्ट के लोग हों, उन्होंने कभी भी ये नहीं देखा कि इस परिवार के किसी पेशेंट को कोविड हुआ है या ये इलाका रेड जोन के अंदर आता है। बिजली हर किसी शख्स को जो है पहुंचनी चाहिए, इसका हमेशा ख्याल जो है पीडीडी डिपार्टमेंट रखता है। लेकिन क्या पीडीडी डिपार्टमेंट का ख्याल सरकार रख रही है? ये जो व्यक्ति की मृत्यु हुई है, ये एक फीडर मैनेजर था जो कि जेई की इक्विवेलेंट पूरी जॉब होती है और इनकी कोविड के चलते जो है मृत्यु हुई है। और ये कोविड के तहत जो लोग फ्रंट लाइन वर्कर्स आते हैं उनके अंदर पीडीडी के लोग नहीं आते, जो एक सरासर अत्याचार है, जिसको लेकर अपील भी की है आज जो बिजली विभाग के लोग हैं, उन्होंने ऑनरेबल एलजी मनोज सिन्हा जी को कि कम से कम इस बारे में भी देखा जाए कि लगातार अगर बिजली विभाग के लोग जो हैं कोरोना से पॉजिटिव भी हो रहे हैं या फिर इस शख्स जो, जो कि रहने वाला ग्रेटर Jammu का था उसकी मृत्यु कोरोना से हुई है, उनको भी कम से कम देखा जाए। ये बड़ा ही दुखद समाचार है। CoronaVirus से एक व्यक्ति की और मृत्यु है जो कि बिजली विभाग में फीडर मैनेजर का काम करता था, लेकिन फ्रंट लाइन वर्कर्स के साथ पीडीडी के लोगों को उस चीज़ के अंदर इन्वॉल्व नहीं किया जा रहा है, जो कि एक बड़ा ही दुखद भी है। एलजी मनोज सिन्हा जी को चाहिए कि कम से कम इन लोगों के लिए भी कुछ सोचे और इनके लिए भी कोविड के तहत जो है एक अप्रोप्रिएट इंश्योरेंस पॉलिसी तैयार की जाए। देखते रहें JK media. आशीष कोहली, कैमरामैन अशोक चलोत्रा जी के साथ JK Media के लिए जय हिंद।